दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस ऑल इन वन चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे जो PENSION से रिलेटेड इंपॉर्टेंट अपडेट आया है सभी PBORs के लिए। इसके साथ साथ जो ऑनरेरियम पोस्ट के लिए जो अपडेट आया है उसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। हम बात करेंगे इम्पोर्टेंट जो ऑर्डर्स आए हैं और क्या-क्या उसके अंदर क्लॉजेज़ हैं सभी जे सी ओज, jawans और साथ ही साथ जो कि ऑनरेरी पोस्ट पर रिटायर हुए हैं उनके लिए क्या अपडेट है, इन सब के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं इन इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आने वाले हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे। और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं और जो कोई भी आप वीडियो देखते हैं उसको आप ज़रूर कंफर्म कीजिए। जो ऑफिस ऑर्डर है उसको भी ज़रूर चेक कीजिए। इस वीडियो में मैं आपको ऑफिस ऑर्डर भी दिखाऊंगा, साथ में हम डिस्कस करेंगे जो डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स उसमें मेंशन है उसके बारे में। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं इस इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आने वाले हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे। और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, आप देख सकते हैं ये जो इसका सब्जेक्ट ही देखिए, implementation of government decision, recommendation of the six central pay commission, pension of PBORs who are discharge on और आफ्टर एक एक दो हज़ार छः। जो लोग एक एक दो हज़ार छः को या उसके बाद डिस्चार्ज हुए उनके लिए ऑर्डर है। इसमें आप दा-, आप साफ देख सकते हैं कि decided that the provision of M O D, जो कि 2010 को जो लेटर लिखा गया था, are also applicable to post एक एक दो हज़ार छः। जो लोग दो हज़ार छः के छः के बाद रिटायर्ड हुए हैं, जे सी ओज, ओ आर्स या ऑनरेरी कमीशन एज लेफ्टिनेंट, उन सब के लिए होगा, and captain with effect from 24/9/2012। और दूसरा जो पॉइंट इन्होंने स्पेसिफिकली मेंशन किया वो आप देख सकते हैं कि, uh, the notational pay in the revised pay structure of these ranks shall be worked out by adding pay in the revised pay band. जो ए पे होगा वो रिवाइज्ड पे बैंड में ऐड होगा to the fifth corresponding to the fixed pay of fifth CPC, उसमें ऐड होगा of SAI as amended and equivalent instruction for Navy and Air Force. जो नेवी एंड एयर फोर्स में जो है इंस्ट्रक्शंस है वो इम्प्लीमेंट होंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे कि pay structure for these rank shall be worked out by adding pay in the revise pay band. जो पे ऐड होगा वो रिवाइज पे बैंड पे ऐड होगा to the fixed pay of fifth CPC। उसके अलावा आप देख सकते हैं कि जो इसमें मेन जो और पॉइंट है जो pensioners के लिए है, That the financial benefit benefit in past cases shall be granted from एक एक दो हज़ार छः। जो सबसे बड़ी बात यह है कि जो फाइनेंशियल बेनिफिट होगा वो एक एक दो हज़ार छः के बाद से ग्रांट होगा और डेट ऑफ डिस्चार्ज, जिस दिन डिस्चार्ज होगा हुआ है उस दिन से, या जो एक एक दो हज़ार छः से, whichever is later. In this regard concerned P S A would based on the data of post 2006 retired honorary commission officer held with them. तो बेसिकली जो भी एक एक दो हज़ार छः को या उसके बाद रिटायर हुए हैं उनके लिए जो है पे में जो इंक्रीमेंट होगा, जो भी फाइनेंशियल बेनिफिट मिलने वाले हैं वो एक एक दो हज़ार छः के बाद मिलेंगे। तो अल्टीमेटली जो जो pensioners जो पी बी ओ आर्स हैं वो इस कैटेगरी में आते हैं, उनके लिए काफ़ी अच्छी खबर है, जिसमें कि नेवी और एयरफोर्स भी इंक्लूडेड है। तो दोस्तों ये था एक important update pensioners P B O Rs के लिए, जो कि एक एक दो हज़ार छः या उसके बाद जो है रिटायर हुए हैं, और साथ ही साथ उनकी जो पे में इंक्रीज़ होगा और जो एग्जिस्टिंग पे है उसमें जो है इंक्रीज़ होगा, साथ ही साथ और जो बेनिफिट्स मिलेंगे वो एक एक दो हज़ार छः से मिलेंगे। तो दोस्तों ये था एक इंपॉर्टेंट अपडेट। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.